अस्सलामुअलैकुम, मैं डॉक्टर जहाँ आरा शम्स Allama Iqbal Open University से आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज का हमारा programme course code 6403 classroom management के बारे में है। आज के प्रोग्राम में हम Unit No 04 को डिस्कस करेंगे, जो कि developing classroom rules and routines है। आज का हमारा यूनिट इसलिए भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि आज हमने डूज़ और डोंट्स की बात करनी है। जब हम बात करते हैं Classroom Management की, तो फिर ये बहुत अहम है कि ये भी डिफ़ाइन किया जाए what to do, when to do, how to do and why to do. और इस पर बात करने के लिए जो Expert हमारे पास मौजूद हैं, डॉक्टर ज़फ़र इकबाल मीर साहब हैं। डॉक्टर साहब, मैं Allama Iqbal Open University की तरफ से आपको खुश आमदीद कहती हूँ।
Thank you.
डॉक्टर साहब का ताल्लुक़ Faculty of education Allama Iqbal Open University से है। डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि जब हम बात करते हैं क्लासरूम रूल्स और रूटीन्स की, तो क्या इनमें कोई फ़र्क है? और अगर इनमें फ़र्क है तो मैं ये भी चाहूँगी कि आप हमें एग्जांपल्स के साथ बताएं ताकि हमारे प्रोस्पेक्टिव टीचर्स को क्लियर हो जाए कि इनमें क्या फ़र्क है।
डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे यहाँ मदऊ किया और मुझे मौका दिया कि मैं अपने स्टूडेंट्स को बता सकूं कि रूल्स और रूटीन्स में क्या डिफरेंस है और कुछ मालूमात शेयर कर सकूं। बेसिकली जो रूल्स हम क्लासरूम के लिए बनाते हैं वो एक्चुअली उसको अगर डिफ़ाइन करें तो इस तरह कर सकते हैं कि रूल्स आर स्टेटमेंट्स, ठीक है, ऐसी स्टेटमेंट्स हैं जो हमारा परमिसिबल बिहेवियर है जो हम क्लासरूम के अंदर देखना चाहते हैं उसको डिफ़ाइन करती हैं। यानी बेसिकली रूल्स आर स्टेटमेंट्स, ठीक है। अब वो स्टेटमेंट्स क्या हो सकती हैं? फ़र्ज़ कर लें एक स्टेटमेंट ये हो सकती है कि आपने क्लासरूम के अंदर पहले दूसरे की बात सुननी है फिर अपनी बात करनी है, ठीक है।
ठीक है,
आ, ये एक ये एक आपने स्टेटमेंट बना दी कि listen others first and then speak, ठीक है।
ओके,
अब ये एक रूल बन गया क्लासरूम का। और इसी तरह नंबर ऑफ़ एग्जांपल्स हैं। मिसाल के तौर पर ये आप स्टेटमेंट बना सकते हैं कि आपने क्लासरूम के अंदर खाना नहीं है, ईटिंग नहीं करनी, ठीक है।
ठीक है,
ये एक स्टेटमेंट है जो आपने उनका बिहेवियर, परमिसिबल बिहेवियर जो है ना वो डिफाइन कर दिया।
ठीक है,
फिर आप कहते हैं कि आप जब भी क्लास में आएंगे बैठेंगे तो केयरफुली आप सुनेंगे लेक्चर को और दूसरे की रिस्पेक्ट करेंगे, ठीक है।
ठीक है।
यानी आपके बिहेवियर को परमिसिबल बनाया रिस्पेक्ट के वे में कि आप रिस्पेक्ट करेंगे दूसरे की, ठीक है। इसी तरह आप काफ़ी सारी स्टेटमेंट्स बना सकते हैं डिपेंडिंग के आपके स्कूल के रूल्स के साथ वो अलाइन होनी चाहिए। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि स्कूल के और आपके इंस्ट्रक्शनल जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनके साथ वो जो रूल्स हैं, वो जो स्टेटमेंट्स हैं वो अलाइन होनी चाहिए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ठीक है।
इसी तरह जो रूटीन है, रूटीन बेसिकली क्या है? रूटीन कि एक दिन में या वीक के अंदर या इवन मंथ के अंदर आप क्लासरूम के अंदर कोई स्पेसिफिक जो है ना वो एक्टिविटीज़ डिज़ाइन करते हैं या एक ख़ास तरीके से आप कोई एक्शंस करते हैं। रूल्स रूटीन्स बेसिकली क्या है? ये डिटेल है स्टेप्स की कि कोई आपने एक्शन करना है क्लास के अंदर तो उन उस एक्शन करने के अंदर जो स्टेप्स इन्वॉल्व हैं उनकी डिटेल आपकी रूटीन है।
ठीक है।
अब
ठीक है, यानी प्रोसीजर्स आएंगे इसमें।
प्रोसीजर्स आएंगे, आप लिखेंगे रूटीन के अंदर कि ये एक काम हमने करना है तो ये किन किन स्टेप्स के मदद से होगा।
ठीक है।
मैं एक छोटी सी एग्जांपल आपसे शेयर करूं, other than classroom general example share कर रहा हूँ कि फ़र्ज़ कर लें अगर आप घर में ये रूटीन है कि टेलीफोन जो है ना वो असद ने उठाना है, तो असद की रूटीन ये बनानी है कि असद जब भी कॉल आएगी तो असद ने जाके पहले रिसीवर उठाना है, कॉलर का बटन प्रेस करना है, उसके बाद उसने हेलो करना है और फिर कोई बात दूसरे की सुननी है और जवाब दे, एक रूटीन बना देनी है कि आपने एक काम करना है तो उसके स्टेप्स बता देने हैं।
ठीक है। ठीक है।
अब देखिए क्लासरूम के अंदर आ, मिसाल के तौर पर टीचर एक रूटीन ये बना सकता है कि जब स्टूडेंट्स क्लासरूम में आएंगे या टीचर जाएगा तो सबसे पहले कोई अच्छी बात बताएगा उन्हें बिफोर स्टार्टिंग द लेक्चर. अब वो जो अच्छी बात है उसको उसने बोर्ड पे लिख के बताना है, उसने कोई कार्ड शो करना है, उसने डिटेल में डिस्कस करके बताना है। वो रूटीन वो टीचर खुद सेट करेगा, लाइक वो प्रोसीजर सेट करेगा, वो स्टेप सेट करेगा जिसकी वजह से वो एक्शन होगा।
ठीक है।
मिसाल के तौर पर रूटीन ये हो सकती है कि हर क्लास के एंड पे डेली बेसिस पे जो है ना फ़र्ज़ कर लें कोई एक जो है वो चीज़ याद करवानी है तो हम कहेंगे कि आखिरी दस मिनट जो है ना वो इस एक्टिविटी को बार बार आप लोग रिपीट करेंगे विद इन द क्लासरूम. अब वो एक्टिविटी कोई भी चीज़, कोई ऐसी चीज़ आप जो याद करवाना चाहते हैं, आप उन्हें कहेंगे कि ये चीज़ आपने बार बार रिपीट करनी है दस मिनट तक।
ठीक है। ठीक है।
अब उसके लिए आप प्रोसीजर तय कर लेंगे, स्टेप्स तय कर लेंगे कि वो आपने डेली बेसिस पे उनको लास्ट टेन मिनट्स जो स्कूल में उन्होंने गुजारने हैं वो ये एक्टिविटी करेंगे, उसके स्टेप्स आप लिख लेंगे।
ठीक है।
तो हम ये कह सकते हैं कि कोई पर्टिकुलर बिहेवियर जो चाहे आपने डेली बेसिस पे करना है, वीकली बेसिस पे करना है, मंथली बेसिस पे करना है क्लासरूम के अंदर, उसके लिए डिटेल स्टेप्स जो है ना वो आप लिखें तो वो रूटीन आपकी होगी।
हम्म। रूटीन होगी।
और ये बड़ी ज़रूरी है जनरली स्पीकिंग लोग ये कहते हैं कि रूटीन जो है वो उसको रिमाइंडर्स के साथ जोड़ा जाता है और जो रूल्स हैं उनको कॉन्सिक्वेंसेस के साथ जोड़ा जाता है।
ठीक है। अच्छा, ठीक है, यानी अगर वो आप फॉलो नहीं करते तो उसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस होंगे।
रूल्स अगर फॉलो नहीं करेंगे क्लासरूम के तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे और रूटीन्स फॉलो नहीं करेंगे तो आपको रिमाइंडर्स दिए जाएंगे कि आप ये आपकी ये रूटीन है और इसको फॉलो करें।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो डॉक्टर साहब, अगर कोई टीचर ये कहे कि I am very good manager, मैं क्लास को बड़ा अच्छा मैनेज कर सकता हूँ, मैं रूल्स नहीं बनाता, मैं अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन चीज़ों को मैनेज कर लूँगा और रूल्स बनाने की ज़रूरत नहीं, मुझे लगेगा कि यहाँ ये होना चाहिए तो आई कैन डू वेल, तो यहाँ पे क्या रूल्स और रेगुलेशंस, रूल्स और रूटीन्स बनाना अहम है या फिर ठीक है इट्स ओके, आप अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन चीज़ें मैनेज कर लेंगे?
देखिए, रूल्स और रूटीन्स के बगैर या रूल्स और प्रोसीजर्स के बगैर कोई भी काम हम इफ़ेक्टिवली नहीं कर सकते। आपने Classroom Management करनी है और एफिशिएंट और इफ़ेक्टिव टीचिंग करनी है, अपने ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने हैं, तो आपको क्लास के रूल्स और रूटीन्स बनाना पड़ेंगे।
हम्म,
मिसाल के तौर पर अगर आप ये एक एक ही रूल जो हम कह रहे थे कि जी ईटिंग जो है ना अलाउ नहीं है, अगर आप कोई बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा रहे हैं और रूल ये नहीं बना हुआ कि क्लास में ईटिंग नहीं करनी, तो वो बैठ के अगर कोई दस बच्चे खाना शुरू कर देंगे तो उनका फोकस तो फिर खाने पे होगा ना, वो आपके सब्जेक्ट की तरफ नहीं होगा।
ठीक है, ठीक है।
इसी तरह अगर हम ये रूल नहीं बनाते कि बुलिंग नहीं करनी और स्टूडेंट्स बुलिंग करते हैं और उनको नहीं पता कि ये रूल है भी सही क्लास में कि नहीं, तो बुलिंग करने से डिसिप्लिन के प्रॉब्लम्स पैदा होंगे और वो लड़ाई झगड़े तक मामला चले जाएंगे।
हम्म, यानी हर दफ़ा उनको बताने की ज़रूरत पड़ेगी।
आ, जो रूल्स आप बना रूल्स बनाने की इम्पोर्टेंस है, रूल्स बताने चाहिए, बार बार उनको रिमाइंड करवाने चाहिए, या आप ये कर सकते हैं कि क्लासरूम के अंदर उसका प्रिंट लेके रूल्स का वो लगा दें कि ये क्लासरूम के रूल्स हैं।
ठीक है, ठीक है।
इवन आप ये कर सकते हैं कि पेरेंट्स को आप जो है ना वो सेंड कर दें किताब के अंदर रख के कि क्लासरूम के ये रूल्स हैं, स्टूडेंट्स को वो भी मोटिवेट करें, इनकरेज करें कि वो इन रूल्स को फॉलो करें, अदरवाइज ज़ाहिर है अचीवमेंट नहीं होगी।
तो डॉक्टर साहब, मैंने स्टूडेंट डायरीज़ में बाज़ दफ़ा देखा है कि पीछे अ, उन्होंने ना स्कूल्स ने, स्पेसिफिक स्कूल्स ने कुछ रूल्स जो हैं वो प्रिंट किए होते हैं, तो क्या वो यही रूल्स हैं जिनकी आप बात कर रहे हैं?
हम्म, ठीक है। ए, अच्छा, एग्जैक्टली दो तरह की ये चीज़ें हैं ना, जैसे आपने एग्जांपल दी। एक रूल वो हैं जो स्कूल के रूल्स हैं ना, जनरली स्पीकिंग के हर क्लास में चूँकि टेम्पो डिफरेंट होता है तो थोड़े से रूल्स फ्लक्चुएट करते हैं within the classroom.
हम्म, ठीक है,
Classroom के रूल्स थोड़े से डिफरेंट होंगे, स्कूल के रूल्स डिफरेंट होंगे। आल्दो क्लासरूम के रूल्स और स्कूल्स के रूल्स में अलाइनमेंट ज़रूर होनी चाहिए।
ठीक है,
तो जो जनरली स्पीकिंग के जो बुकलेट के अंदर प्रिंटेड होता है वो स्कूल के रूल्स होते हैं, जनरली क्लासरूम के पर्टिकुलर रूल्स नहीं होते।
ठीक है। यानी टीचर ने जैसे अपनी क्लास को लेकर चलना है वो उसके अकॉर्डिंगली रूल सेट करेगा।
हम्म रूल्स बनाएगा, वो जनरल रूल्स भी होंगे और स्पेसिफिक रूल्स भी होंगे।
ठीक है, ठीक है। तो डॉक्टर साहब, कुछ फिर तो कुछ उसूल भी होंगे कि जिन उसूलों को मद्देनज़र रखकर हम रूल्स को डेवलप करें। हमें वो भी बताएं कि हमारे जब प्रॉस्पेक्टिव टीचर्स फील्ड में जाएं और उन्होंने अपनी क्लास के लिए रूल्स एस्टेब्लिश करने हों तो वो किन प्रिंसिपल्स को मद्देनज़र रखें?
ये बड़ा अच्छा सवाल है कि जब भी आप क्लासरूम के रूल्स बनाएंगे या वो स्टेटमेंट्स बनाएंगे जो ये डिटरमिन करेंगी या डिफ़ाइन करेंगी कि कौन सा बिहेवियर परमिसिबल है क्लासरूम के अंदर, तो उसमें एज ए टीचर आपको ये देखना है कि वो रूल्स रीज़नेबल होने चाहिए, वो स्टेटमेंट्स रीज़नेबल हों। कोई आप ऐसी रिस्ट्रिक्शन ना लगाएं जो स्टूडेंट्स नहीं कर सकते या कंट्रोल उस पर नहीं कर सकते।
ठीक है,
आपको क्लासरूम का लेवल देखते हुए ना कि किस ग्रेड के स्टूडेंट्स हैं, प्राइमरी लेवल है तो आपके रूल्स बदलेंगे, अगर आप सेकेंडरी लेवल के स्टूडेंट्स को डील कर रहे हैं तो उसके लिए रूल बदलेंगे। तो कोई रीज़नेबल हों रूल्स, ऐसे हों जो क्लासरूम के अंदर वो पोर्ट्रे हो सकें, ठीक है।
ठीक है, ठीक है,
ऐसा बिहेवियर ना आप परमिसिबल उसको रिस्ट्रिक्ट ना, अनरियलिस्टिक ना हो।
यानी अनरियलिस्टिक चीज़ों की तरफ ना जाएं।
वो रूल्स जो हैं वो सबसे पहले तो ये होगा कि वो आप ऐसे कंप्रीहेंसिव रूल्स बनाएं, ठीक है, अंडरस्टैंडेबल हों, समझ भी आ रहे हों कि वो स्टूडेंट्स को भी पता हो कि रूल्स, ये जो रूल बना है इसका क्या मतलब है और कौन सा बिहेवियर हमने नहीं करना, वो उसकी लैंग्वेज बड़ी ईजी हो, ठीक है, अंडरस्टैंडेबल हो।
ठीक है, हम्म, ठीक है,
और फिर इसके बाद वो जो रूल्स आप बनाएं ना वो आपके इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स के साथ अलाइन होने चाहिए, ठीक है।
ठीक है।
ऐसे रूल्स ना बनाएं कि जो आपके इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स के साथ अलाइन नहीं करते।
तो डॉक्टर साहब क्या ये बिहेवियरल टर्म्स में होंगे?
आ, बिल्कुल, आप जो रूल्स बनाएंगे वो डेफिनेटली चूँकि बिहेवियर को ही हमने रोकना है तो ये बिहेवियरल टर्म्स में ही होंगे, क्योंकि आप ऐसी स्टेटमेंट्स बनाएंगे जिसमें आप ये कहेंगे कि ये वाला जो बिहेवियर है ये परमिसिबल है और ये वाला बिहेवियर आपने नहीं करना।
ठीक है, ठीक है,
अब इसमें जो एक और मैं बात करने लगा था कि जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्लासरूम के जो रूल्स हैं या जो आपने बिहेवियर परमिसिबल करना है वो स्कूल के रूल्स के साथ अलाइन होना चाहिए।
ठीक है,
ये नहीं हम कर सकते कि हम स्कूल के जनरल रूल्स को डिसोबे करें और अपनी क्लास के लिए हम अलहदा से रूल्स बना लें। फ़र्ज़ कर लें अगर सिगरेट पीना अलाउ नहीं है, स्कूल आपको अलाउ नहीं करता कि किसी ख़ास ग्रेड लेवल तक आप सिगरेट क्लास में पिएँ, तो फिर क्लासरूम रूल्स में भी आप ये शामिल करेंगे कि अगर स्टूडेंट्स मेजॉरिटी उनमें स्मोकर है भी सी, तब भी वो रूल्स को फॉलो करेंगे और वो यानी उसको आप परमिसिबल नहीं करेंगे।
ठीक है, ठीक है,
तो स्कूल रूल्स और क्लासरूम रूल्स भी आपस में अलाइंड होने चाहिए, यानी ये प्रिंसिपल भी आपने मद्देनज़र रखना है।
ठीक है, ठीक है। तो डॉक्टर साहब जैसा कि आपने पहले कहा था कि रूल्स को हम कॉन्सिक्वेंसेस के साथ जोड़ते हैं, यानी अगर आप वॉयलेशन करते हैं तो कॉन्सिक्वेंसेस होंगे।
हम्म।
तो इसका मतलब तो फिर क्या हम ये ले सकते हैं कि कोई भी रूल्स की वॉयलेशन अगर स्टूडेंट करते हैं तो हमने जस्ट रूल्स को देखना है, हमने ये नहीं देखना कि इसके पीछे बैकग्राउंड क्या था, वो क्या वजूहात हो थी जो आपको इस बिहेवियर की तरफ लेकर आई। हमने जस्ट उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस प्री डिफाइंड हैं हमने उसके अकॉर्डिंगली जो है वो एक्ट कर जाना है। यहाँ पे आप क्या कहेंगे?
डॉक्टर साहब, ये बड़ा अहम आपने एक पॉइंट रेज़ किया। इसमें मैं कैटेगोरिकली ये कहूँगा कि रूल्स जो है ना वो लोगों के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए, उनकी एडजस्टमेंट के लिए रूल बनाए जाते हैं।
ठीक है।
तो ये कॉन्टेक्स्ट टू कॉन्टेक्स्ट वेरी होते हैं, ये फ्लेक्सिबल रहते हैं, यानी कॉन्टेक्स्ट बदलता है, ज़रूरत बदलती है तो रूल्स बदलते हैं।
हम्म।
रूल्स रिजिड नहीं रहते कि हम ये नहीं कि रूल अगर बन गया तो कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक रूल को बदलना चाहिए या फ्लेक्सिबल होना चाहिए था या उसको चेंज करना चाहिए, तो हम उसको कहें नहीं जी आपने लाजमी इस रूल को फॉलो करना है इन एनी कास्ट, ऐसा नहीं है।
हम्म। ठीक है।
रूल्स हमेशा फैसिलिटेशन के लिए बनाए जाते हैं, स्मूथ रन के लिए बनाए जाते हैं कि जो प्रोसेस है क्लासरूम में, जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं वो स्मूथ हों, ठीक है।
ठीक है।
तो रूल्स जो हैं वो वेरी कर सकते हैं, चेंज किए जा सकते हैं according to the need and situation.
यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि rules are made for the people, people are not made for the rules.
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही।
ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी ये भी हमें बता दें कि कैसे बनाएं हम, हमारे टीचर्स जो हैं वो रूल्स बनाएं कैसे?
अच्छा, इस रूल बनाने से एक मुझे एक मेरे ज़हन में बात आई, वो मैं शेयर करना चाह रहा हूँ कि जब भी आप क्लासरूम के रूल्स बनाएं ना एज ए प्रोस्पेक्टिव टीचर, तो हमें स्टूडेंट्स को ज़रूर इन्वॉल्व करना चाहिए इन डेवलपिंग दोज रूल्स, क्योंकि क्लासरूम के अंदर आप और आपके साथ स्टूडेंट्स मौजूद हैं जो ह्यूमन कैपेसिटी में मौजूद होते हैं, तो आप उनको इन्वॉल्व करें इन Developing Classroom Rules.
ठीक है।
मिसाल के तौर पर आप सबसे पहले उनसे पूछें फर्स्ट स्टेप पे, अगर आप रूल डेवलप करने जा रहे हैं क्लासरूम के, तो आप उनसे पूछें, क्वेश्चनिंग करें कि उनके लर्निंग गोल्स क्या हैं, वो किस लिए पढ़ रहे हैं, साइंस रखी है तो उन्होंने क्यों साइंस रखी है, या वो कोई ख़ास पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो वो वो सब्जेक्ट क्यों पढ़ना चाहते हैं, उनके गोल्स क्या हैं, लर्निंग गोल्स क्या हैं।
ठीक है।
फिर आप क्लासरूम स्टूडेंट्स के साथ मिल के ये डिफ़ाइन करें कि कौन कौन से डिस्ट्रप्टिव बिहेवियर्स जो स्टूडेंट्स क्लासरूम में करते हैं, उनकी एक लिस्ट बना लें कि ये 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 गोल्स हैं स्टूडेंट्स के, प्लस ये वाले बिहेवियर्स हैं जो क्लासरूम के अंदर पोर्ट्रे होते हैं, ये डिस्ट्रप्टिव बिहेवियर्स हैं या डिसिप्लिन के जो जो प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं।
ठीक है।
तीसरा फिर ये करें, ये सोचें, ये ब्रेनस्टॉर्म करें इस पर कि ये जो बिहेवियर्स हैं इनको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कौन सी स्ट्रेटजीज़ और कौन सी रिस्ट्रिक्शंस लगा के हम ये बिहेवियर्स को, जो डिस्ट्रप्टिव बिहेवियर्स हैं, इनको कंट्रोल कर सकते हैं।
ठीक है।
और फिर उसके बाद जब हम ये चीज़ डिफ़ाइन कर लें, फिर हम एंड पे ये देखें कि इसको हमने किसी डॉक्यूमेंट की फॉर्म में भी लेके आना है, ठीक है।
ठीक है।
और वो जो डॉक्यूमेंट की फॉर्म में आएगा वो ज़ाहिर है आप उसको क्लासरूम के अंदर भी याददाश्त बन जाएगी।
एक याददाश्त भी रह जाएगी।
उसको आप बाकायदा सारे स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म भी कर दें कि ये रूल्स आफ्टर डिस्कशन जो है ना वो फाइनलाइज हुए हैं और आपने क्लासरूम में जब भी आना है तो इन रूल्स को फॉलो करना।
हम्म। ठीक है। तो डॉक्टर साहब, क्या इन रूल्स को वन टाइम टीचर जो है वो क्लासरूम में कन्वे कर दे, ये इनफ होगा?
नहीं, रिमाइंडर्स देने पड़ेंगे आपको। लाइक अगर कोई रूल की वायलेशन करता है तो आपको रिएक्ट करना पड़ेगा, आप स्टूडेंट्स को कंसिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे।
ठीक है।
अगर आप इग्नोर करते हैं रूल्स की वायलेशन को तो फिर ज़ाहिर है वो रूल्स बनाने का भी फ़ायदा नहीं है। तो हम इग्नोर नहीं कर सकते। अगर स्टूडेंट रूल को वायलेट करता है तो उसको कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे।
हम्म।
और सेकेंडली आपने उनको बार बार रिमाइंडर देने हैं, लाइक आप उनको बार बार याद दहानी करवाते रहेंगे कि ये हमारे क्लासरूम के रूल्स हैं जो आपने फॉलो करने हैं। वो ज़ाहिर है एक अगर बोर्ड के अंदर भी आपने लिख के लगा दिए हैं ग्रीन बोर्ड पे भी, तो भी वो उनके लिए काफ़ी हैं और आप बार बार उनको याद दहानी करवाएंगे।
तो डॉक्टर साहब, ये जो रूल्स हैं ये किस हद तक प्रैक्टिकल होने चाहिए? मतलब आप बाज़ दफ़ा एक टीचर कहता है कि मैं अपनी क्लासरूम में ये चीज़ें भी करना चाहूँगा, मेरे स्टूडेंट ऐसे हैं, मेरे स्टूडेंट आएंगे, उनकी पेंसिल शार्प होनी चाहिए, ये वो, इस तरह की जो चीज़ें हैं, तो किस हद तक ये प्रैक्टिकल होने चाहिए? या फिर ये कि हम एक मैक्सिमम लेवल पे चले जाएं रिजिडिटी की, या फिर ये कि हम कोई बैलेंस लेवल पे रूल्स डेवलप करें, ये भी हमें थोड़ा सा बताएं।
अच्छा डॉक्टर साहब, जो रूटीन को जब हमने ऑर्गेनाइज़ करना है ना तो उसके कुछ स्टेप्स हम फॉलो करेंगे। मिसाल के तौर पर सबसे पहले हमें रूटीन इस्टेब्लिश करनी पड़ेगी, ठीक है। आ, कोई भी काम जो हमने करना है या एक्शंस हम चाह रहे हैं विद इन द स्कूल और विद इन द क्लासरूम, उसके हम स्टेप्स डिफाइन करेंगे।
ठीक है।
मिसाल के तौर पर अगर असम्बली है आ, तो असम्बली डेली बेसिस पे होनी है तो उसकी एक रूटीन सेट करेंगे कि पहले असम्बली में स्टूडेंट्स किस तरह लाइन अप होंगे और उसके बाद जो है ना हमद होगी या नात पढ़ी जाएगी और फिज़िकल कोई एक्टिविटीज़ करवाई जाएंगी, उसका एक प्रोसीजर, डिटेल प्रोसीजर जो है ना वो तय होगा।
हमद होगी।
तो मॉर्निंग असम्बली की एक रूटीन बनेगी।
ठीक है।
यानी सबसे पहले अहम यह है कि आप रूटीन इस्टेब्लिश करें। इसी तरह जैसे क्लासरूम में मैं मिसाल दूं कि आपने होमवर्क के लिए गाइडेंस देनी है कि आप क्लासरूम में जब भी क्लास ख़त्म करेंगे तो आपने स्टूडेंट्स को ये बताना है कि जो होमवर्क आपको दिया जा रहा है ये आप कैसे सॉल्व करेंगे, उसके लिए आप उनको गाइडेंस देंगे तो उसकी आप एक रूटीन सेट करेंगे, ठीक है।
ठीक है। हम्म।
इवन ड्यूरिंग क्लासरूम जैसे आप वीकली एक कोई स्केड्यूल ये सेट कर लेते हैं कि फ्राइडे को ड्राइंग की क्लास होगी सिर्फ, ठीक है, और ड्राइंग की क्लास के साथ स्टूडेंट्स जो है वो लंच शेयर करेंगे।
ठीक है।
अब ये रूटीन आपने सेट की है कि फ्राइडे को ये एक्टिविटी होगी, ये एक्शंस होंगे, उसके लिए आपने कोई प्रोसीजर सेट कर दिए हैं या स्टेप्स बता दिए हैं कि ये काम कैसे होगा, किन किन स्टेप्स के ऊपर होगा।
ठीक है।
तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जब हम रूटीन को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो सबसे पहले हम रूटीन को स्टैब्लिश करें, ठीक है।
ठीक है।
जब आपने रूटीन को स्टैब्लिश कर लिया, उसके स्टेप्स लिख लिए कि ये एक्टिविटी किन स्टेप्स के ऊपर होगी, अब अगली बात आती है आप उसको स्केड्यूल कर लें, ठीक है, कि वो डेली बेसिस पे एक्टिविटी होनी है, वो वीकली बेसिस पे होनी है, वो मंथली बेसिस पे होनी है, ठीक है।
ठीक है। तो डॉक्टर साहब यहाँ पे हम फ्लो चार्टिंग भी कर सकते हैं?
अब बिल्कुल फ्लो चार्ट कर सकते हैं। और फ्लो चार्ट की बजाय अगर एक और वर्ड मैं बड़ा प्रॉपर यूज़ करूँ कि डे प्लानर है, ठीक है।
ठीक है।
स्टूडेंट्स जब रूटीन को किसी को फॉलो करेंगे तो वो डेली बेसिस पे अपना प्लानर देखें। वो जैसे आपने बताया कि आप फ्लो चार्ट कर सकते हैं या आप टेबल बना सकते हैं कि पूरे मंथ की, पूरे वीक की डेली बेसिस पे कौन सी रूटीन है जो आपने फॉलो करनी है, ठीक है।
ठीक है। ठीक है।
तो आप as a student, as a teacher day planner को फॉलो करें कि आज के दिन आ, कौन सी रूटीन्स हैं जो हमने फॉलो करनी है, ठीक है।
ठीक है।
तो सबसे पहले रूटीन एस्टेब्लिश कर लें, उसको स्केड्यूल कर लें। इवन आपने ये भी तय करना है कि जब आपको पता है कि फ्राइडे वाले दिन कोई एक्टिविटी होनी है तो उससे पहले आपने अपने क्लॉथ्स की अरेंजमेंट करनी है अ नाइट बिफोर, ठीक है, कि आपको पता हो कि कल मैंने ये एक्टिविटी करनी है, ये एक्शंस करने हैं, तो उसके लिए मुझे इस तरह के क्लॉथ्स और अरेंजमेंट्स चाहिए हैं जो, या इवन आपको कोई मटेरियल्स चाहिए तो वो पहले आप अरेंज करके रखें।
ठीक है। ठीक है।
और फिर लास्ट में ये कि डे प्लानर ज़रूर फॉलो करते रहें। डेली बेसिस पे आप अपने प्लानर को देखें कि आज के प्लानर में कौन कौन सी रूटीन्स हैं जो आपने फॉलो करनी है और उनके अंदर कौन कौन से स्टेप्स हैं जो ऑलरेडी डिटरमिन कर दिए गए हैं, लिख दिए गए हैं, वो आपने फॉलो करने
तो वो जो आप टाइम की बात करते हैं कि टाइम भी डिफ़ाइन कर दें, डे प्लानर बना लें, तो वो जो टाइम डिफ़ाइन किया जाता है वो किस हद तक बड़ा क्लोज मार्जिन में हो, क्या उसमें थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी स्पेस ज़्यादा होनी चाहिए?
हैं। देखें, जब आप कोई रूटीन सेट कर लेंगे ना तो अल्टीमेटली जब आपके स्कूल के अंदर या क्लासरूम के अंदर एक स्केड्यूल फॉलो किया जा रहा होता है ना, टाइम टेबल फॉलो किया जा रहा होता है, फोर्टी मिनट्स की एक क्लास है और उसके बाद नेक्स्ट फोर्टी मिनट्स की क्लास है, और जो भी हम रूटीन सेट करते हैं विद इन द क्लासरूम वो ज़ाहिर है उसी आपने टाइम पीरियड के अंदर ही वो क्लास ख़त्म करनी होती है।
ठीक है।
तो रूटीन के अंदर जब हम ये कह देते हैं कि फोर्टी मिनट्स की क्लास के अंदर ही ये रूटीन फॉलो होनी है तो फ्लेक्सिबिलिटी विद इन फोर्टी मिनट्स ही होगी, यानी other activities other than your routine.
ठीक है।
फ़र्ज़ कर ले रूटीन ये थी कि आपने एक अच्छी बात बतानी है, अब ये जो अच्छी बात है अगर इसके लिए आपने दो मिनट वक्फ किए हुए थे तो ये तीन मिनट हो सकते हैं डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन, ठीक है।
ठीक है। ठीक है। ठीक है। हम्म।
तो ये कोई ऐसे रिजिड नहीं है कि आपने रूटीन को दो मिनट में ही वो रूटीन पूरी करनी है। आपने ओवरऑल देखना है कि क्लासरूम का टाइम फोर्टी मिनट्स है तो आप की रूटीन में अगर टाइम तीन मिनट लग गए हैं या चार मिनट लग गए हैं तो फिर अकॉर्डिंगली जो बाकी लेक्चर है आपका वो आप उसके साथ मैनेज करेंगे।
डॉक्टर साहब ये भी मुझे बताएं कि जैसे बाज़ दफ़ा कुछ टीचर ये सोचते हैं she is my proctor, she is monitor of the class, she is very brilliant student and if she breaks the rules, तो इसके लिए आप अवॉइड कर सकते हैं, इसको आप सज़ा ना दें, इसके लिए कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो डिफरेंट हों।
हम्म, हम्म।
तो यहाँ पे क्या होना चाहिए कि अगर कोई अच्छा स्टूडेंट है या आप उससे एक्स्ट्रा काम लेते हैं, जैसे आप रजिस्टर ऑर्गेनाइज़ करवाते हैं, तो ऐसे स्टूडेंट को अगर वो रूल्स की वायलेशन करता है, अगर वो रेगुलेशंस में रूटीन को ख़राब करता है, वहाँ पे फिर क्या करें, उसको फ्लेक्सिबिलिटी दे दें?
नहीं, मेरा ये अपनी ओपिनियन है कि इस तरह की फ्लेक्सिबिलिटी आप देंगे तो आप एग्जांपल एक बना देंगे कि बाकी लोग भी उसको प्रेसिडेंस बना के अपने लिए रिलैक्सेशन लें। तो अगर फ़र्ज़ कर लें अटेंडेंस की एक रूटीन है कि अटेंडेंस इस तरह मार्क होनी है और सारे उसको फॉलो कर रहे हैं, और अगर कोई लाइक स्टूडेंट है या कोई बड़ी अच्छी कास्ट का या बड़े अच्छे चौधरी साहब का बेटा है तो उसके लिए हम रूल्स को या रूटीन्स को नहीं बदल सकते ना।
हम्म, ठीक है,
यानी लोगों के लिए हमने, लोगों को देख के हमने रूल्स नहीं ना सेट करने, हमने तो ये देखना है कि हारमोनी कैसे आती है या चीज़ें सस्टेन कैसे करती हैं, क्लासरूम के ऑब्जेक्टिव्स कैसे अचीव होते हैं।
ठीक है,
अगर हम किसी एक या दो स्टूडेंट्स को फ्लेक्सिबिलिटी देंगे तो अल्टीमेटली हम ये एक प्रेसिडेंस दे रहे हैं कि बाकी लोग भी अगर रूल्स को तोड़ते हैं तो उनके लिए कॉन्सिक्वेंसेस वही होंगे जो हमने इनके साथ किए हैं। तो ऐसा नहीं है, ठीक है।
हम्म,
तो मैं तो ये टीचर्स को कहूँगा कि जो आपने रूल्स स्टूडेंट्स के साथ मिल के एक दफ़ा डिफ़ाइन कर लिए हैं, उन रूल्स को अगर आपने चेंज करना है तो फिर सारी क्लास के लिए वही रूल्स होंगे। ये नहीं हम कर सकते कि एक स्टूडेंट लाइक है या मॉनिटर है या सी आर है क्लास का या कोई बहुत अच्छा प्लेयर है या कोई रिलेटिव है, ऐसे इन बेसिस पे हम क्लासरूम के रूल्स नहीं तोड़ सकते।
या रिश्तेदार है, रिलेटिव है।
उसको भी उसी तरह की सज़ा मिलेगी जो बाकियों को मिलेगी, अदरवाइज़ तो वो फिर आप इक्वल बेसिस पे, बराबरी की बेसिस पे जो है ना वो रूल्स को मैनेज नहीं करेंगे।
हम्म। तो डॉक्टर साहब आपकी बात सुन के ना मुझे वो कुरान पाक की एक आयत याद आ गई, व इज़ा कुल तुम फ़ादिलू व काना वलौ काना इज़ा कुर्बा, और जब बात करो अदल की करो, ख्वाह मामला अपने रिश्तेदार का ही क्यों ना हो। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। आज का हमारा जो यूनिट नंबर फोर था वो डेफ़िनेटली एक बड़ा इम्पोर्टेंट यूनिट था, क्योंकि हमने यहाँ पे रूल्स की बात की, हमने रूटीन्स की बात की, हमने डूज़ की बात की, हमने डोंट्स की बात की, हमने देखा कि किस तरह से रूल्स को डेवलप करना है, हमने देखा कि किस तरह से रूटीन्स को ऑर्गेनाइज़ करना है, और फिर हमने कुछ प्रैक्टिकल मामलात पे भी डॉक्टर साहब की एक्सपर्ट राय ली, और इंशाअल्लाह ताला ये सारी डिस्कशन प्रॉस्पेक्टिव टीचर्स के लिए बड़ी हेल्पफुल होगी। जब वो फील्ड में जाएंगे उनको यकीनन ये बातें जो हैं उनको मुख्तलिफ़ फ़ैसले करने में, रूल्स डेवलप करने में, रूटीन्स बनाने में बहुत काम आएंगी। इस दुआ के साथ मैं आपको आज के प्रोग्राम को ख़त्म करूँगी कि अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।